हेलो, स्वागत है दोस्तों आपका आपके चैनल PERMAA EDUGYAAN में। करंट से रिलेटेड ये टॉपिक है, क्योंकि आप सभी को पता है हमारे देश में अभी इलेक्शन हुए हैं राष्ट्रपति के, उसमें हमारे देश को एक नया राष्ट्रपति मिला है जिनका नाम है श्रीमती द्रौपदीमुर्मू जी, जो कि देश की पंद्रहवीं राष्ट्रपति हैं और ये स्वतंत्र भारत की पहली महिला आदिवासी राष्ट्रपति हैं। हालांकि हाँ, ये देश की दूसरी महिला राष्ट्रपति, मगर ये पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति हैं। करंट का ये टॉपिक है, इनसे रिलेटेड हम लोग इनके विषय में जानते हैं। इनका जन्म, इनका जन्म होता है बीस जून उन्नीस सौ अट्ठावन को, कहाँ? उड़ीसा में। किस गांव में होता है? तो गांव का नाम है ऊपरबेड़ा और जिला मयूरभंज। तो ये सारे क्वेश्चन करंट में आते रहते हैं, करंट के एग्जाम्स में, तो हमको इनके विषय में जानना ज़रूरी है। और ये किस आदिवासी परिवार से? तो ये संथाल आदिवासी परिवार से। तो यह चीज़ बहुत ही जानने वाली है, किस आदिवासी परिवार? तो संथाल आदिवासी परिवार से है। जिला इनका है मयूरभंज, ग्राम ऊपरबेड़ा और राज्य है इनका उड़ीसा। शिक्षा के बारे में जानते हैं इनकी शिक्षा। गांव के पास ही एक स्कूल था, वहाँ से इन्होंने अपनी प्राथमिक शिक्षा ग्रहण की। उसके बाद माध्यमिक शिक्षा का कोई वहाँ पे साधन नहीं था, तो वो भुवनेश्वर चली गई और वहाँ पे उन्होंने एस सी एस टी छात्रावास में रहकर अपनी पढ़ाई की। उसके बाद आगे की शिक्षा उन्होंने स्नातक की पढ़ाई जो अपनी है रमा देवी विश्वविद्यालय, जो कि पहले रमा देवी महिला कॉलेज था। और रमा देवी ये कौन थी? ये एक स्वतंत्रता संग्राम सेनानी थी, उनके नाम पर यह कॉलेज बना। या उनकी पिक्चर है रमा देवी जी की, जो कि एक स्वतंत्रता संग्राम सेनानी थी, उन्हीं के नाम पर यह कॉलेज बना था। पूर्व में इसका नाम रमा देवी महिला कॉलेज था। दो हज़ार उन्नीस में, दो हज़ार उन्नीस में इस कॉलेज का नाम रमा देवी विश्वविद्यालय हो गया। उन्होंने वहाँ पे अपने स्नातक स्तर की पढ़ाई उन्नीस सौ पचहत्तर से लेकर उन्नीस सौ उन्यासी तक की। उसके उपरांत उन्होंने ओडिशा सरकार में सिंचाई विभाग में नौकरी भी की स्नातक करने के बाद। और द्रौपदीमुर्मू जी का विवाह जो है श्यामचरण मुर्मू जी से हो गया, जो कि बैंक में कार्यरत थे। दो हज़ार दस से चौदह के बीच में उनके बेटे दुर्घटना में गुजर गए। दो बेटे थे उनके। पति भी या बर्दाश्त नहीं कर पाए और उनके भी बीमारी के कारण निधन हो गया। तो यह उनका जो पर्सनल चीज़ थी वहाँ पे हम लोगों ने डिस्कशन किया। अब हम बात करते हैं उनके राजनीतिक सफ़र के बारे में। तो उन्होंने अपना राजनीतिक सफ़र बीजेपी के साथ शुरू किया। पहली बार उन्नीस सौ सत्तानवे में बीजेपी के टिकट से नगर पालिका की पार्षद बनी। कौन सी नगर पालिका? तो यह बहुत ही इंपॉर्टेंट था, तो रायरंगपुर की नगर पालिका जो है वहाँ की वो पार्षद बनी। और दो बार वह उड़ीसा विधानसभा के सदस्य भी रह चुकी हैं। उसके उपरांत बारहवीं उड़ीसा विधानसभा जो कि दो हज़ार में हुई थी, पहली बार बनी थी वहाँ की विधायक। तो वो विधायक कब बनी? सन दो हज़ार में बारहवीं उड़ीसा विधानसभा की। उस समय उन्हें मंत्री बनाया गया था। तेरहवीं विधानसभा में दोबारा विधायक बनी, मगर इस बार मंत्री नहीं बनाया गया और उन्हें अतिरिक्त पद दिए गए थे।
2007 में ओडिशा विधानसभा में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन के लिए उन्हें नीलकंठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया। तो यह बात बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप याद रखिएगा कि हो सकता है करंट में सारे क्वेश्चन ऐसे आ जाते हैं कि ऐसा कौन सा राष्ट्रपति जिसको नीलकंठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया, तो वह कौन है? द्रौपदीमुर्मू जी हैं। 2006 से लेकर 2009 तक ओडिशा भाजपा की अनुसूचित जाति की वो अध्यक्ष रही थी। 2009 में विधानसभा चुनाव में बीजेपी और बीजेड का गठबंधन टूट गया और द्रौपदीमुर्मू को शिकस्त का सामना करना पड़ा। उसके उपरांत वह अपने गृह जनपद चली जाती है और वहाँ पे उनको अत-, अ, पार्टी को मजबूत करने का कार्यभार दिया जाता है। फिर 2010 में बीजेपी से मयूरभंज जिले का उन्हें अध्यक्ष बनाया जाता है। 2014 में कैंट में बीजेपी आई, सॉरी केंद्र में बीजेपी आई और उन्हें झारखंड का राज्यपाल बनाया गया। झारखंड की वह नौवें राज्यपाल के तौर पर उन्होंने वहाँ पे पद ग्रहण किया और पहली महिला राज्यपाल बनी थी झारखंड की वो। तो यह भी इम्पोर्टेंट है, पहली महिला राज्यपाल बनी थी वो झारखंड की और दूसरी देश की राष्ट्रपति बनी है, पहली महिला आदिवासी राष्ट्रपति बनी है। तो यह बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट है उनसे रिलेटेड। तो झारखंड की पहली महिला राज्यपाल कौन है? तो द्रौपदीमुर्मू जी हैं। देश की दूसरी महिला राष्ट्रपति द्रौपदीमुर्मू जी हैं। देश की पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति द्रौपदीमुर्मू जी हैं। और देश की पहले राष्ट्रपति आप सभी को पता है श्रीमती प्रतिभा देवी पाटिल जी हैं, जो कि 12वीं राष्ट्रपति बनाई गई थी। तो 2015 से लेकर 2021 तक वह राज्यपाल रही हैं। उसके बाद 2022 में राष्ट्रपति बनी, जो कि देश की दूसरी महिला राष्ट्रपति हैं और देश की पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति हैं। देश की पहली राष्ट्रपति यहाँ पे मैंने दिया हुआ श्रीमती प्रतिभा देवी पाटिल थी, जो कि आपको पता ही है 12वें राष्ट्रपति रह चुकी है हमारे देश की। और द्रौपदीमुर्मू जी 25 जुलाई को अपना पद ग्रहण करेंगी, क्योंकि देश के जो 14वें राष्ट्रपति हैं श्री राम, रामनाथ कोविंद जी, उनका कार्यकाल 24 जुलाई को समाप्त हो रहा है। तो जब उनका कार्यकाल समाप्त होगा 24 जुलाई को, उसी के उपरांत वो 25 जुलाई को अपना पद ग्रहण करेंगे। तो आपने देख लिया करंट से रिलेटेड टॉपिक और उनके विषय में थोड़ी सी जानकारी कि द्रौपदीमुर्मू जी अब कौन, हमारे देश का राष्ट्रपति कौन है, तो द्रौपदीमुर्मू जी हैं। 14वां राष्ट्रपति कौन था? श्री रामनाथ कोविंद जी हैं। तो इनसे रिलेटेड आपको ये लगभग जानकारी मिल गई करंट से रिलेटेड। Thank you video देखने के लिए, और प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। अब करंट से रिलेटेड वीडियोस भी आपको मिलती रहा करेंगी इसी चैनल पे, जो कि आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए और आपको खुद डेली अपडेट करने के लिए ये वीडियोस बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेंगे। Thank you for watching my video and please subscribe it.